Hello friends, welcome to my channel. Hope you all are doing good. चलिए आज हम आपको बना के दिखाते हैं एक टेस्टी सी अच्छी सी रेसिपी। सबसे पहले हम लौकी को दोनों साइड से काट के उसको अच्छे से छील लेंगे। छीलने के बाद हम इसको धो लेंगे। धोने के बाद हम इसको कद्दूकस से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने के बाद हम इसको एक थाली में निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बहुत ही अच्छा सब्जी बनेगा। अब हम इसको इस तरीके से धीरे-धीरे प्रेस करके इसका हम पानी निकाल लेंगे। लौकी में बहुत सारा पानी होता है, इसलिए हम उसको अलग से निकाल लेंगे। निकालने के बाद हम इसको एक ग्लास में किसी कप में रख देंगे। इसको हम बाद में यूज़ करेंगे, इसको फेंकिएगा नहीं। लौकी का पानी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, इसलिए हम इसको कभी-कभी जूस में भी लोग पीते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताऊंगी मैं। अब हम एक कटोरी डाल देंगे, इसमें बेसन, जीरा, अजवाइन डाल दिया हमने आधा चम्मच, हल्दी डाल देंगे हम इसमें आधा चम्मच हम garam masala डाल देंगे। छोटे-छोटे टुकड़ों में हम काट के हरी मिर्ची डाल देंगे, धनिया पत्ती डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब हम इसको हाथ से अच्छे से पूरी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हम पकौड़ी जैसे बनाते हैं उसी तरीके से हमें इसको बनाना है। इसका पानी हम निकाल देंगे तो ये थोड़ा टाइट सा हो जाएगा, लेकिन अगर आपको लगता है इसकी ज़रूरत है थोड़े पानी की तो आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। कढ़ाई में हमने सरसों का तेल ले लिया है। आप आयरन की कढ़ाई में ये सब बनाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। छोटा-छोटा टुकड़ों में हम इसको पकौड़ी को फ्राई कर लेंगे। एकदम छोटा-छोटा हमें इसको डालना है। ध्यान रखिएगा, जो पकौड़ी हम फ्राई करते हैं, बनाते हैं, तो अगर हम कोफ्ते की पकौड़ी बना रहे हैं तो वो थोड़ा सॉफ्ट ही होना चाहिए। हम उसको जल्दी नहीं निकालेंगे, उसको कड़क नहीं करेंगे। नॉर्मल पकौड़ी से ज़्यादा हम इसको सॉफ्ट रखेंगे।
देखिए हम इसको इसी तरीके से निकाल लेंगे। ये एकदम कड़ी नहीं हुई है, ये मुलायम है। की कढ़ाई में अगर आप खाना बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा आयरन मिलता है, इसलिए मैं लोहे की कढ़ाई ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। देखिए हमारी पकौड़ी इस तरीके से सॉफ्ट है। अब हम इसको ग्रेवी में जब डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से घुल जाएगा। हमने जार ले लिया, उसमें हमने दो बड़े प्याज को काट लिया है, हरी मिर्ची डाल दिया है चार पाँच, अदरक का टुकड़ा डाल दिया, लहसुन डाल दिया है आठ से दस कली। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। फिर हम टमाटर को भी, दो बड़े टमाटर को हमने ग्राइंड कर लिया है। कढ़ाई में हमने सरसों का तेल ले लिया है। इसमें तेज पत्ता को दो तीन टुकड़ों में करके हम डाल देंगे। हमने डाल दिया है जीरा आधा चम्मच, अजवाइन आधा चम्मच, methi आधा चम्मच, सौंफ आधा चम्मच, राई आधा चम्मच। हमारा मसाला का जो तड़का है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगा। तो हम इसमें डाल देंगे जो पेस्ट हमने बनाया है प्याज, लहसुन, अदरक का, उसको हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसको अच्छी तरीके से पका लेंगे। हमें इसको चलाते रहना है बीच-बीच में ताकि ये नीचे चिपके नहीं और हमारा मसाला जले नहीं। lauki ka kofta बहुत ही अच्छा बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। बच्चे भी इसको बहुत पसंद करेंगे और आप लोग भी। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर की प्यूरी। हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक तेल हमारा छूट नहीं जाता है मसालों में से। अब हम इसमें साथ-साथ चलाते जाएंगे और हम इसमें अपना मसाला भी ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे हल्दी आधा चम्मच, धनिया पाउडर हमने डाल दिया है एक चम्मच, kashmiri lal mirch हमने डाल दिया है एक छोटा चम्मच, हींग डाल दिया है आधा चम्मच। आप लोग सब्जी बनाते हैं तो हींग का ज़्यादा ध्यान रखिए, हींग हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। हम हींग का प्रयोग इसलिए करते हैं कि हमारा पेट एकदम साफ़ हो और जो कुछ डाइजेस्ट ना होता हो वो भी हो जाए। देखिए हमारा मसाला पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जो लौकी का पानी हमने निकाला था उसको हम इसमें डाल देंगे। अगर हमें एडिशनल पानी लगता है तो हम पानी इसमें और ज़्यादा डाल देंगे।
हमने एक गिलास पानी और डाल दिया इसमें। पानी डालने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखिएगा, आप लोगों ने पकौड़ी में भी नमक डाला है, इसलिए हम इसमें ध्यान से नमक डालेंगे। सब्जी हमारी बॉईल होने लगी है। बॉईल होने के बाद हम इसमें डाल देंगे पकौड़े। हमें इसको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है क्योंकि हमारा ग्रेवी भी पक चुका है और पकौड़े भी। अगर हम ज़्यादा देर पकाएंगे तो जो हमारी पकौड़ी है वो एकदम से फटने लगेगी और उसमें पूरा मिक्स हो जाएगा। इसलिए एक बार बॉईल आने के बाद हम इसको बंद कर देंगे। हमने इसमें डाल दिया है लास्ट में आधा चम्मच garam masala. अब हम डाल देंगे इसमें छोटे-छोटे धनिया पत्ती काट के। इसको मिक्स करने के बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे। हमारे लौकी के कोफ्ते बनके तैयार हो चुके हैं। ये एकदम ही टेस्टी हैं। एक आप मुंह में डालेंगे ये तुरंत घुल जाएगा। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। ट्रिक ये है कि आप अगर पकौड़े बनाते हैं तो उसको थोड़ा सा सॉफ्ट रखिएगा।
अगर पकौड़े कड़ी होती है तो वो घुलती नहीं है सब्जी में। Thank you.